Hello everybody, welcome to Everest Coaching Institute. Today we will discuss class 12th Indian Economic Development Economics की जो बुक है वो हम पढ़ेंगे। वो हमारी जो सीरीज़ चल रही है chapter human capital formation in India, हम उसको ही आगे कंटिन्यू करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। बच्चे, हमने human capital formation हम डिटेल में पढ़ चुके हैं क्या होती है, और आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कौन सी हमारी प्रॉब्लम्स हैं जो human capital formation India में फेस कर रही है। सो लेट्स डिस्कस। सो जो main, there are mainly basically four problems जो हमारी human capital formation फेस कर रही है, वो कौन कौन सी है। पहली एक राइजिंग पॉपुलेशन। अब देखो इंडिया में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। अब जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी उतनी ज़्यादा पर कैपिटा किसी भी चीज़ की अवेलेबिलिटी कम होगी। सो, जो इंडिया है और, और ऐसे जैसे और कंट्रीज़ हैं जिनकी पॉपुलेशन बहुत छोट, मतलब कंट्रीज़ के अकॉर्डिंग जिनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा राइज हो रही है और वो इतनी डेवलप्ड नेशन नहीं है, उन केसेस में क्या होता है, per capita availability of resources reduce हो जाती है। वो जो पर कैपिटा अवेलेबिलिटी मीन्स जो education की आपकी फैसिलिटीज़ हैं या हेल्थ की जो फैसिलिटीज़ हैं वो पर कैपिटा अवेलेबिलिटी कम हो रही है। उसके कारण क्या है, human capital formation अच्छी ऐसी कंट्रीज़ में, इंडिया या इंडिया जैसी कंट्रीज़ में अच्छी नहीं हो पा रही है, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा राइज हो रही है और उसके कारण हमारा जो गवर्नमेंट कितना भी खर्चा कर रही है, गवर्नमेंट सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर कितना भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, पर वो इन्वेस्टमेंट जो है पर कैपिटा के लिए पूरी नहीं पड़ रही। Next comes brain drain. Brain drain basically क्या है कि जो आपकी माइग्रेशन होती है लोगों की एक जगह से दूसरी जगह, this can be within the country and outside the country, but हम human capital formation की केस में हम आउटसाइड द कंट्री की बात कर रहे हैं, जो हमारी कंट्री से दूसरी कंट्रीज में मींस फिजिकल बाउंड्रीज के बाहर जो जा रहे हैं, जहाँ पे आपको लॉज जो है दूसरी कंट्री के रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं, लैंग्वेज, कस्टम, ट्रेडिशन सब कुछ फॉलो करना है। तो वो जो है, जो लोग एक जगह से दूसरी जगह पे जा रहे हैं वो बेसिकली क्यों जा रहे हैं, due to better employment opportunities, better working conditions and better living standard. लोगों को यही है कि लोगों को ये लगता है कि अगर हम दूसरी कंट्री में जाएंगे वहाँ पे हमारा स्टैंडर्ड जो है, लिविंग स्टैंडर्ड अपग्रेड हो जाएगा। सो ब्रेन ड्रेन एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न है जिसके कारण क्या है हमारी human capital formation में अच्छी बढ़ोतरी नहीं है, क्योंकि यहाँ से इंडिया से लोग पढ़ लिख के दूसरी कंट्रीज़ में जाके सर्व कर रहे हैं।
Then comes inefficiencies in planning. Inefficiencies in planning में हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारी डेवलप्ड नेशंस नहीं है लाइक इंडिया, इनमें जित प्लानिंग अच्छी नहीं हो रही है कि हमारी डिमांड ऑफ लेबर और सप्लाई ऑफ टेक्निकल लेबर में जो हमारी एक इक्वालिटी रहे, एक इक्विलिब्रियम रहे, जिसके कारण क्या है जो आपकी आ, किस कैसे बढ़ेगा, ये आपकी एजुकेशन स्टैंडर्ड से बढ़ेगा अगर एजुकेशन डिफरेंट लेवल्स की अवेलेबल लोगों को ज़्यादा होगी, और ताकि जो उनकी डिमांड हो रही है और उनकी सप्लाई है वो इक्वल हो और वो ह्यूमन एबिलिटी की पावर को, स्किल को, स्टैंडर्ड्स को, सारे को प्रॉपरली यूज़ कर सकें। Then comes high poverty levels. High poverty levels क्या है कि हमारी जो पॉपुलेशन है, सिग्निफिकेंट पॉपुलेशन मीन्स काफ़ी ज़्यादा लोग इंडिया में जो है वो गरीबी में रह रहे हैं, बीपीएल पे रह रहे हैं, और उन लोगों के लिए जो बेसिक नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ है वो ही लेनी, अवेल करनी बहुत मुश्किल हो रही है। सो, जो हायर education है या मेडिकल केयर है वो उनके लिए अगर कोई ज़्यादा बीमारी आ जाती है तो then it creates a problem for them, उनके लिए वो अवेल करनी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। ठीक है। Then comes education sector in India. अब इंडिया का Education Sector कैसा है? अब देखो इंडिया का Education Sector हमारा डिपेंड करेगा कितना गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर रही है, खर्चा कर रही है Education Sector पे। अब वो जो खर्चा कर रही है गवर्नमेंट Education Sector पे, वो दो तरीके से आप एक्सप्रेस कर सकते हो। एक तो as a percentage of total government expenditure, means total government expenditure में से कितना एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट जो है वो आपकी आ, इस education के ऊपर कर रही है, या आपकी परसेंटेज ऑफ जीडीपी आ सकती है। तो पहले हम बात करेंगे टोटल गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर में, वो बेसिकली वो देखते हैं कि पूरा सरकार के खर्चे में से कितना खर्चा वो जो है education पे लगा रहे हैं। तो इसका फॉर्मूला बेसिकली क्या है, आपको फॉर्मूला आ सकता है, that is total education expenditure into hundred divided by total government expenditure. Means कितने गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर में से कितना एक्सपेंडिचर जो है वो education के ऊपर लगा रहे हैं। परसेंटेज में लगाना है तो ये सिंपल सा फॉर्मूला है। अब ये देखो education एक्सपेंडिचर जो फिफ्टी, 1952 से 2014 के बीच में 7.92 से 15.7% तक बढ़ा है, और जो इसको अगर हम एक्सप्रेस करें as a percentage of GDP तो 0.64 से 4.13 बढ़ा है। ये over the so much of years, over approximately 62 years के टाइम में ये हमारा रेशियो काफ़ी बड़ी है, परसेंटेज काफ़ी बड़ी है। तो अगर ये ज़्यादा पैसा गवर्नमेंट जो है education के ऊपर लगा रही है तो वो क्या बता रहा है, दिखा बता रहा है, वो बेसिकली ये शो कर रहा है कि education की इम्पोर्टेंस कितनी ज़्यादा हमारी इकोनॉमी में अब बढ़ रही है, कितनी ज़्यादा गवर्नमेंट अवेयर हो रही है हो रही है कि अगर उनकी जो पॉपुलेशन है, सिटीजन्स है, अगर वो प्रॉपरली एजुकेटेड होंगे तो वो एक basic basically human capital formation में कन्वर्ट होंगे। और ठीक है, अब दूसरा मेथड इसका देखते हैं। दूसरा मेथड जो है as a percentage of GDP है। As a percentage of GDP में क्या करेंगे कि वो हमने टोटल एक्सपेंडिचर ऑन education करना है तो फॉर्मूला वही है टोटल education एक्सपेंडिचर इंटू हंड्रेड। हम बस डिवाइड करेंगे टोटल जीडीपी से, क्योंकि हमने टोटल जीडीपी का परसेंटेज देखनी है। अब ये हम जैसे हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, अभी मैंने आपको करवाया पहले कि फिफ्टी टू, 1952 से 2014 में 62 इयर्स के गैप में जो आपकी education एक्सपेंडिचर है वो राइज हुआ as a percentage of GDP 0.64 से 4.13 तक गया है। तो इसका मतलब क्या है कि जितना ज़्यादा education के ऊपर खर्चा हो रहा है, मतलब एक तो सरकार भी उतना ज़्यादा चाहती है कि हमारे जो सिटीजन्स हैं वो ज़्यादा पढ़े लिखे हों, एजुकेटेड हों, और दूसरा जो इसमें लोगों की भी कमिटमेंट है, लोग भी कहते हैं कि हम लोग ज़्यादा education के लिए डिटरमिन्ड हैं। ठीक है, अब यही इसका ही जो हम अगर हम लेटेस्ट सर्वे देखें 2022-23 में इकोनॉमिक सर्वे जो था उसके अकॉर्डिंगली टोटल education आउटले जो आपका नेशनल और स्टेट लेवल एक्सपेंडिचर जितना हुआ है वो एड अप हुआ है two nine, two point nine percent जो कंट्री, का जी डी, कंट्री का जीडीपी था 2022 में, और वो एक ये जो परसेंटेज है ये पूरा का पूरा आपका कांस्टेंट रह रहा है पिछले चार सालों से। तो जो वो कह रहा है कि ये जो खर्चा है आपका एटलीस्ट सिक्स परसेंट होना चाहिए, जो हमारा two nine, two point nine percent है। मीन्स अभी उतना नहीं सरकार कर पा रही है, पर उतना होना चाहिए education के ऊपर उतना ज़्यादा सरकार खर्चा करेगी तो human capital formation में भी बढ़ोतरी होगी। ठीक है बेटा, अब है हमारा कि जो प्राइमरी education क्या है, और क्योंकि हमारा थ्री टायर education है, प्राइमरी education है, सेकेंडरी education और टर्शरी या हायर लेवल education है। तो प्राइमरी education की अगर हम बात करें, बेसिकली प्राइमरी education जो है वो सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों की होती है। तो जो आप you can say in other words up to eighth standard, eighth class तक जो education सरकार ने गवर्नमेंट स्कूल्स में अगर आप लोगे तो it is free of cost. वहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है, मिड डे मील भी दिया जाता है। तो बेसिकली वो किस लिए दिया जा रहा है, ताकि जो लोग बच्चे फैमिलीज जो अफोर्ड नहीं कर सकती अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, वो भी अपने बच्चों को भेजें, ताकि क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल्स में आप देखो वहाँ पे आपको एक तो मिड डे मील मिलता है, जो ज़्यादा गरीब घर फैमिली से बच्चे आए हैं उन बच्चों के लिए आपकी बुक्स भी अवेलेबल हो जाती हैं और उनको जो है वो यूनिफॉर्म भी उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। So it is, this is basically done by the government to promote education so that all the citizens in the country should read and write, ताकि जितने भी हमारे लोग इकोनॉमी में हैं, जितने भी बच्चे हैं, सारे के सारे एटलीस्ट पढ़ लिख सके, लिटरेट हो।
ठीक है। पर ये जो एक्सपेंडिचर है आप देखोगे पूरी ऑल ओवर द इंडिया एक जैसा नहीं है, कहीं पे बहुत ज़्यादा है, कहीं पे बहुत ज़्यादा कम है। अब जैसे कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पे, जैसे हिमाचल प्रदेश है, वहाँ पे जो है education बहुत हाई है। अभी लेटेस्ट न्यूज़पेपर में आया था कि गर्ल education को, गर्ल्स को प्रमोट करने के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी दी, फ्री दी जा रही है और उनकी जो हायर education भी फ्री है। सो, पर ये जो है कई मतलब कई स्टेट्स तो बहुत अच्छा एफर्ट ले रही हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश मैंने आपको बताया, पर कईयों में education के ऊपर बहुत ज़्यादा कम फोकस किया जा रहा है, जो इन्वेस्टमेंट बहुत कम की जा रही है, जैसे बिहार है। सो, ऐसी जो है कहीं पे बहुत ज़्यादा है और कहीं पे बहुत कम है, इसका रीजनल डिस्पैरिटी है। तो ये जो रीजनल डिस्पैरिटी बेसिकली इसका क्या रिजल्ट है, इसका एंड रिजल्ट ये आ जाता है बेटा कि एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ डिफरेंट स्टेट्स में एक जैसी नहीं है। इंडिया में हर जगह आपको सेम टाइप की क्वालिटी ऑफ education नहीं मिल पाती, ठीक है। Now comes secondary education. Secondary education हमारी आती है जो 14 टू 18 इयर्स के बीच में आती है, जिसको you can say from ninth class to twelfth standard. Ninth से ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए जो है वो सेकेंडरी education है। और यहाँ पे जो है सरकार, गवर्नमेंट जो है खर्चा कम करती है। और क्यों कम करती है? क्योंकि there are less number of children in this. इस एज ग्रुप में बच्चे कम हैं, कई बच्चे ड्रॉप आउट कर जाते हैं क्योंकि एट्थ तक बिल्कुल फ्री हैं, एट्थ ऑनवर्ड्स जो है बिल्कुल फ्री नहीं है, तो कई बच्चे उसमें ड्रॉप आउट करते हैं। कई मेनली बेसिकली गर्ल्स ज़्यादा ड्रॉप आउट करते हैं। बट अब जैसे हमारी इंडिया में ज़्यादा अवेयरनेस हो गई है लोगों में education के लिए, अब many people are now motivating their girls to study. वो अपनी गर्ल्स को स्कूल भेजते हैं, अपनी बेटियों को स्कूल भेजते हैं ताकि वो बेटियां पढ़ लिख के अच्छी इंडिपेंडेंट इंसान बन सकें, राइट। नाउ कम्स हायर और टर्शरी education, जो मैंने आपको बोला थ्री टायर है, तो हायर और टर्शरी education में क्या है, जो 18 प्लस की एज ग्रुप आती है, क्योंकि हमने एटीन, एटीन तक हमने पढ़ लिया, six to fourteen primary sector, fourteen to eighteen your secondary sector, and eighteen plus जो आता है वो आपका हायर या टर्शरी education. ये बेसिकली आपकी ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन या प्रोफेशनल कोर्सेज आते हैं यहाँ पे। यहाँ पे आपके बच्चे बहुत ज़्यादा कम होते हैं, लेस नंबर है स्टूडेंट्स का। क्यों? क्योंकि ये education जो है, ये जो हम ये वाली जो education है वो काफ़ी महंगी है। जो सरकार भी ज़्यादा खर्चा इसके ऊपर, टर्शरी education के ऊपर करती है, वो क्यों करती है सबसे ज़्यादा खर्चा? वो इसलिए कर रही है ता क्योंकि एक तो उनकी फ़ीस बहुत महंगी है, वैसे उनका खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, और जो बच्चे कम हैं तो हायर एक्सपेंडिचर पर स्टूडेंट जो है वो बहुत ज़्यादा आ जाता है, जिसके कारण नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इसमें कम अवेल करते हैं, ठीक है।
सो, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर कोई दिक्कत है तो comment box में क्वेरी पूछ सकते हैं आप। एंड, uh, आगे की अपडेट्स देखने के लिए इस चैनल के साथ ट्यून रहें, subscribe करें। And thanks for watching.